दोस्तों, डायरेक्ट सेलिंग न्यूज़ की टॉप हंड्रेड नेटवर्क मार्केटिंग की कंपनीज की लिस्ट आ चुकी है और सभी को पता है कि Atomy को इलेवेंथ पोजीशन मिली है, ग्यारहवां स्थान मिला है, जो हमारे लिए बहुत खुशी की बात है। लेकिन अगर आपने ध्यान दिया हो तो Atomy कंपनी के नाम के आगे स्टार लगा है। जो हंड्रेड कंपनीज हैं, हंड्रेड की हंड्रेड कंपनीज आप देखेंगे किसी भी कंपनी के नाम के आगे स्टार नहीं लगा है। तो Atomy कंपनी के नाम के आगे ही स्टार क्यों लगा हुआ है और जो अप्रैल में लिस्ट आई थी उस लिस्ट में Atomy का नाम क्यों नहीं था, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है दोस्तों, ये आप देखिएगा। और मैं कोशिश करता हूं कि इस चैनल पर जो भी मैं Atomy कंपनी की इन्फॉर्मेशन आपको दूं विद प्रूफ मैं आपको दिखाऊं। तो विद प्रूफ मैं आपको बताऊंगा कि Atomy कंपनी के नाम के आगे स्टार क्यों लगा है और अप्रैल में उस Atomy कंपनी का नाम उस लिस्ट में क्यों नहीं था। और दोस्तों, इस चैनल पर जो भी इन्फॉर्मेशन आपको दी जाती है विद प्रूफ दी जाती है। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Atomy कंपनी की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल पर इस चैनल पर मिलती है और वो भी एक आम भाषा में मिलती है। किसी भी तरह की कोई टेक्निकल लैंग्वेज या टेक्निकल जो है चीज़ों का यूज़ नहीं किया जाता, क्योंकि मेरी कोशिश रहती है कि जो है मैं आम भाषा में बताऊं ताकि सभी लोग समझ सकें। क्योंकि कुछ लीडर्स हैं, मैंने देखा है कि यूट्यूब पर टेक्निकल लैंग्वेज बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, तो वो टेक्निकल लैंग्वेज सभी को समझ में नहीं आती है। मेरी कोशिश ये रहती है कि आम भाषा में, बिल्कुल हिंदी में और आम भाषा में मैं आपको बताऊं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं और आपको बताता हूं कि जो Atomy का जो नाम के आगे जो स्टार लगा है वो क्यों लगा हुआ है और अप्रैल में क्यों नहीं लिस्ट में नाम था Atomy का। दोस्तों ये आप नीचे एक नोट देखे होंगे, DSN ने एक नोट लिखा है Atomy कंपनी के लिए। ये मैं आपको दिखा देता हूँ इंग्लिश में और इसको फिर मैं हिंदी में बताऊंगा। A submission for Atomy of South Korea was received after the DSN global hundred video was filmed. मतलब जो DSN की जो टॉप हंड्रेड कंपनीज थी उनकी लिस्ट बन चुकी थी और Atomy की तरफ से जो उसका डाटा, जो उसका टर्नओवर वो शेयर किया गया था वो बाद में शेयर किया गया। Atomy would have come in at number eleven while we are not renumbering the ranking presented on April one twenty twenty. मतलब जो Atomy कंपनी है उसने जब डाटा शेयर किया तो वो ग्यारहवें नंबर पर आनी थी, लेकिन जो है जो DSN की जो हंड्रेड कंपनीज की लिस्ट थी वो पहले ही बन चुकी थी और एक अप्रैल को वो पहले ही एक लिस्ट जारी कर चुके थे, तो वो उसको रीनंबरिंग नहीं कर सकते थे। मतलब उस लिस्ट में से किसी भी कंपनी का नाम नहीं हटा सकते थे क्योंकि वो लिस्ट पहले ही जारी हो चुकी है और जो है पूरा वर्ल्ड DSN की जो ये लिस्ट है उसको देखता है, सभी की निगाहें इस पर रहती हैं कि हमारी कंपनी को कौन सा स्थान मिला है। लेकिन जो Atomy कंपनी का टर्नओवर था वो जो है टर्नओवर के हिसाब से ग्यारहवें नंबर पर थी। अब Atomy ने डाटा शेयर लेट क्यों किया? जो कंपनी के सीईओ हैं मिस्टर हेनगिल पार्क, उनका कहना है, उनका मानना है कि हमें किसी भी तरह का शो ऑफ नहीं करना। वो इन चीज़ों को शो ऑफ मानते हैं, दिखावा मानते हैं कि ये एक दिखावा करने की चीज़ है। Atomy कंपनी अच्छी है, Atomy कंपनी अपना टर्नओवर कर रही है, Atomy कंपनी के प्रोडक्ट की क्वालिटी सबसे बेस्ट है और हम जो है अच्छा काम कर रहे हैं। तो ये दुनिया को एक दिन अपने आप पता लग जाएगा कि Atomy कंपनी क्या है और हम वर्ल्ड के नंबर वन जो है होंगे। और वो किसी भी तरह का इस तरह का कि भी डाटा शेयर करना और इस तरह की चीज़ों में विश्वास नहीं रखते हैं।
इसका एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, जो मैं बता रहा था कि Atomy कंपनी से रिलेटेड मैं आपको कुछ और न्यूज़ दूंगा। विकीपीडिया में अगर आप Atomy कंपनी के बारे में सर्च करते हैं तो आपको Atomy कंपनी से रिलेटेड कुछ भी इन्फॉर्मेशन वहाँ पर नहीं मिलेगी, क्योंकि विकीपीडिया एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है, एक प्राइवेट वेबसाइट है। वहाँ पर अगर कोई अपना डाटा, कोई भी कोई भी सेलिब्रिटी हुआ, कंपनी हुआ या फिर कुछ भी ऑर्गेनाइजेशन हुई, अगर वो वहाँ पर अपना डाटा भेजते हैं, शेयर करते हैं उनके साथ, तो वो विकीपीडिया ऐड करता है और किसी भी कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन या किसी सेलिब्रिटी की परमिशन के बिना वो उनको ऐड नहीं करते हैं। तो Atomy कंपनी जो सीईओ हैं मिस्टर हैनगिल पार्क, इसीलिए उन्होंने वहाँ पर किसी भी तरह का डाटा शेयर नहीं किया कि वो उसको दिखावा मानते हैं, इसीलिए उन्होंने अपना डाटा जो है DSN को भी शेयर नहीं किया था। ये भी एक प्राइवेट वेबसाइट है, एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है, यहाँ पर कंपनीज अपना डाटा शेयर करती हैं तो उसके हिसाब से वो टर्नओवर शेयर करती हैं और उसके हिसाब से वो अपनी लिस्ट बनाते हैं। तो अप्रैल तक Atomy कंपनी ने अपना डाटा, अपना टर्नओवर शेयर नहीं किया था, इसीलिए अप्रैल की लिस्ट में Atomy का नाम नहीं था। यहाँ पर जब डाटा शेयर किया गया तो हंड्रेड कंपनीज की लिस्ट बन चुकी थी, इसीलिए ग्यारह नंबर पे दोस्तों दो कंपनियाँ दो कंपनियां आपको मिलेंगी ग्यारह नंबर पे, और इसीलिए Atomy कंपनी के नाम के आगे स्टार लगा हुआ है। और ये दोस्तों Atomy कंपनी ही है जिसकी वजह से DSN को दोबारा लिस्ट जारी करनी पड़ गई, लेकिन पड़ गई क्योंकि वो अपनी लिस्ट पहले ही जारी कर चुकी थी। तो Atomy कंपनी का जो है लिस्ट में शामिल करने के लिए उन्होंने दोबारा लिस्ट जो है ये बनाई है। और ग्यारहवें नंबर पे जो है दो कंपनियां हैं, एक Atomy है और एक दूसरी कंपनी है, इसीलिए Atomy कंपनी के नाम के आगे स्टार लगा हुआ है। तो दोस्तों Atomy कंपनी एक ऐसी कंपनी है जो किसी भी तरह के दिखावे में, किसी भी तरह के जो है शौक में विश्वास नहीं रखती है। और स्पेशल नोट जो है ये DSN ने डाला है, ये आप चेक कर सकते हैं, वेबसाइट के ऊपर जाकर भी चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये है Atomy कंपनी, और Atomy कंपनी का जो कल्चर है उसको आप समझिए, Atomy कंपनी को समझिए, बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। जिन लोगों ने भी Atomy कंपनी को ज्वाइन नहीं किया है दोस्तों, स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप कॉल करें, व्हाट्सएप करें और Atomy कंपनी को ज्वाइन करें। और जिन लोगों को Atomy कंपनी के बारे में पता है कि Atomy कंपनी आने वाली है लेकिन Atomy कंपनी की नॉलेज नहीं है, तो दोस्तों नॉलेज लीजिए, इससे अच्छी अपॉर्चुनिटी नेटवर्क मार्केटिंग कंपनी में नहीं है दोस्तों आज के टाइम पे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपको जो है पसंद आई होगी। और Atomy कंपनी से रिलेटेड अगर आपके और भी कोई क्वेश्चन है, सवाल हैं, तो आप हमसे कमेंट कर सकते हैं। और कोशिश यही यही रहती है कि विद प्रूफ मैं आपको आंसर दूं। और ठीक है दोस्तों, वीडियो अगर आपको पसंद आई तो लाइक करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और टीम को बताएं कि Atomy कंपनी के नाम के आगे स्टार क्यों लगा है। मिलते हैं अगली वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।